नमस्कार में हूँ प्रतीक शवर्मा और आप देख रहे हैं इंडिया 24 इंटर सावन लाइट टीवी तो चलिए रुख करते हैं प्रदेश की बड़ी खबरों का समदड़ी तहसील छेतर के सैक्रो किसान एकत्रित होकर तहसील कारयाले पहुंचे जहां कानराम चौधी के नेतरतों में तहसीलदार राकेज जैन के मारपत किसानों की विविनस समस्याओं को लेकर मुख्यमंद्री के नाम ग्यापन सौप अगया वहीं ग्यापन में पूरु शर्पांच बावुलाल परिहार ने बताया कि पिछले एक माह से लगतार टिड़ी दल आक्रमन कर रहे है तथा हाली में बोई गई खरीफ की फसलों को टिड़ी दल चौपट कर रही है उचित की इटनासक दवाईयों का छिरकाओ कर टिड़ी द पानी को प्रदूशित कर रहा है इसके बावजूद भी किषानों को अनुदान वाद भीमा क्लेम राशी नहीं दी गई जो अतिशीघ्र दी जाए बारती किषान संग तहसील मंत्रिय शोपकुमार माली ने बताया कि वर्ज 2020 में खरीब फसलों की बुवाई है तो किषानों को अभी तक सरकारी रेंड वार उबलब्ध नहीं कराया गया जिससे किषानों को भीज करीदने के लिए भी मुशीवतों का सामना करना पड़ रहा है इस दौरान सेक्रों किषान मौजूद रहे हैं इंडिया 2427 लाइप टीवी के लिए शैतान सिंग माली की रिपोर्ट किस कि अभी तक पहुंचे हैं कि हमारा जो वर्तमान में इस को रणा के तैट में जो को बिल माप करें काच्कारों करें और पूर सरकार ने जो आट सो पेस्टी सिंग मंतली अर बिल में माइने सोकर सरकार थी अनुजान राशी आतिती वो भी नहीं हा रही है तो उसको भी इस ब